नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। हम लोग यहाँ पर बात करेंगे vision ias test series 2024, जो कि आईएएस के एग्जाम के लिए लागू कर दी गई है या मार्केट में अवेलेबल हो चुकी है। तो आपको पता है कि इसके कितने ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आइएगा इसी सेगमेंट को हम लोग स्टार्ट करेंगे आप सबके साथ, और ये पूरा का पूरा 35 टेस्ट पेपर होंगे और वो सारे के सारे 35 सेट पेपर मैं आपके लिए लेकर आऊंगा इसी आपके अपने यूट्यूब चैनल में। यहीं पर आपको बने रहना है। ओके, तो चलिएगा पहला क्वेश्चन आपको दिखाता हूं। देखिएगा ये मैंने स्लाइड बनाई हुई है ताकि आपको चीजें ज्यादा क्लियरिटी के साथ दिख सके। ये यहां पर आप देख सकते हैं vision ias का है, हिंदी माध्यम में टेस्ट नंबर 1, और इसका जो सीक्वेंस है 2024 के लिए वो सीक्वेंस है इकतालीस दो छब्बीस होगा। और ये पहला टेस्ट पेपर भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित है और मैं आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 30 तक आज की इस क्लास में कवर करने वाला। और इसके आगे आप चाहेंगे तो आपको यही इंट्रोडक्शन दिया हुआ है कि एबीसीडी किस तरह से ऑप्शन होंगे, सब कुछ आपको अच्छे से पता है। तो चलिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी प्लीज इसे शेयर जरूर कीजिएगा अगर कोई तैयारी कर रहा है तो। पहला क्वेश्चन लेते हैं, आपको डिटेल में समझाऊंगा, बेहतर समझाऊंगा, बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, बस आप मेरे ऊपर भरोसा रखिएगा और बने रहिएगा। देखिएगा यहाँ पे जो पहला पॉइंट दिया हुआ है क्वेश्चन, मूल दर्शन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कार्य संविधान के कार्य हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के कार्यों के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है। तो चलेगा मैं आपको बताता हूं मूल दर्शन। सबसे पहले तो दर्शन की बात करें, दरअसल अगर हम संविधान के दर्शन की बात करते हैं तो संविधान का मूल दर्शन संविधान की प्रस्तावना से हमें प्राप्त होता है। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, ये टेस्ट सीरीज 35 टेस्ट पेपर की होगी और एक टॉपिक जो मैं यहाँ पे कवर एक बार कर दूंगा उस टॉपिक को आगे आने वाले क्वेश्चन में क्लियर नहीं करूंगा, उसका रिपीटेशन नहीं करूंगा, ताकि वह समय हम दूसरे क्वेश्चन में सही ढंग से लगा सकें। तो आज पढ़ा रहा हूं तो ध्यान से कृपया देखिएगा ताकि आपको आगे भी इसमें बहुत अच्छे से मदद मिले। हो सके तो नोट्स बनाते जाइएगा क्योंकि क्वेश्चन यही आएगा डिक्टो, इसकी गारंटी नहीं है। तो प्रस्तावना की अगर हम बात करें तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं, वैसे तो प्रस्तावना के एक अलग से टॉपिक भी है, बट प्रस्तावना को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में के समक्ष प्रस्तुत किया गया था 13 दिसंबर के दिन 1946 में, और इसे संविधान सभा के द्वारा 22 जनवरी 1947 को प्रस्तावना मान लिया गया। ये जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना में हमें दर्शन की प्राप्ति होती है।
दर्शन अर्थात फिलोसफी, जिसमें हमें क्या पता चलता है, जिसमें हमें पता चलता है कि जो हमारी सरकार है, इस सरकार का स्ट्रक्चर क्या होगा, सरकार का स्वरूप क्या होगा। आपने सुना होगा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। साथ ही साथ यहाँ पे जो नागरिक हैं, नागरिकों के कर्तव्य के बारे में भी बताया गया कि जो नागरिक होंगे उनमें उनके कुछ अपने अधिकार होंगे, वो लोग स्वतंत्रता की बात करेंगे, उन्हें धार्मिक अधिकार होंगे, एकता के साथ रहेंगे, समानता बंधुत्व को बढ़ाने का प्रयास भारत सरकार के साथ साथ नागरिक भी करेंगे। तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर हम इस जगह से थोड़ा सा क्लियर करें तो दरअसल प्रस्तावना में लिखा गया हम भारत के लोग, अर्थात इस संविधान के निर्माण का कार्य किसका जाता है, भारत के नागरिकों के पास जाता है। दूसरी बात, अगर हम सरकार के रूप की बात करें तो देखो यहाँ पर हमें पता चल जाता है कि एक गवर्नमेंट होगी लेजिस्लेटिव अर्थात विधायिका, एक सरकार होगी एग्जीक्यूटिव अर्थात कार्यपालिका, और एक सरकार होगी आपकी जुडिशियरी अर्थात न्यायपालिका। इसके अलावा सरकार के रूप में हम देख सकते हैं लोकसभा सरकार के रूप में देख सकते हैं, राज्यसभा सरकार के रूप में देख सकते हैं, विधानसभा, विधान परिषद, चीफ मिनिस्टर हो सकता है, प्रधानमंत्री हो सकता है, अन्य अन्य लोग आपके हो सकते हैं। थोड़ा सा हम इसको बढ़ेंगे क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन के ऑप्शन क्या है। दर्शन आपको पता चल गया और दर्शन के बारे में कुछ और फिलोसफी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई। एक तो केस आया केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस जो आया 1973 में आया और इसमें भी बेसिक स्ट्रक्चर की बात की गई, संविधान के मूल सिद्धांतों की बात की गई। आइएगा बात करते हैं क्वेश्चन में ऑप्शन क्या है। पहला है, यह मूल नियमों का एक ऐसा समुच्चय है, बिल्कुल सही बात है, मूल दर्शन में जिसमें समाज के सदस्यों के बीच समन्वय बनाने की बात की गई है, बिल्कुल सही बात है। दरअसल आप देखते हैं कि जो प्रस्तावना है, या प्रस्तावना में आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि नागरिकों में सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय की बात की गई, अर्थात नागरिकों में समन्वय बढ़ाने की बात की गई कि भाई किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा, सभी लोग धर्म जाति के साथ एक ही रूप में एक ही साथ मिलकर काम करेंगे। मूल दर्शन में आपके फंडामेंटल राइट भी और फंडामेंटल राइट में भी नागरिकों के आधार पर धर्म, जाति, नस्ल के आधार पर किसी प्रकार के भेदभाव की मनाही की गई है। तो पहला पॉइंट तो मुझे सही लग रहा है। दूसरे पॉइंट पर बात करते हैं, यह निर्दिष्ट करता है कि समाज में निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होगी। बिल्कुल, आप जब प्रस्तावना पढ़ते हैं तो प्रस्तावना में लिखा है हम भारत के लोग, क्या लिखा है, हम भारत के लोग, और लास्ट लाइन अगर आप पढ़ें तो लिखा है इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित एवं आत्मार्पित करते हैं। अर्थात ये जो हमारा संविधान है, इस संविधान के निर्माता कौन है, हम भारत के लोग। इंडियंस के बारे में यहाँ पे सभी नागरिकों के बारे में कहा गया, बिल्कुल सही बात है। निर्णय लेने की अंतिम शक्ति नागरिकों के पास ही होती है। अगला यहाँ पे है तीसरा पॉइंट, यह सरकार द्वारा अपने नागरिकों पर लागू किए जाने वाले कानूनों पर कुछ सीमाएं निर्धारित करता है। बिल्कुल सही बात है। आपके पास राइट्स हैं, आपके पास अधिकार हैं, लेकिन अधिकार आपके न्यायोचित हैं और इन पर आपके विधि के अनुसार प्रतिबंध भी लगाए गए हैं। प्रस्तावना में भी बात की गई है पांच प्रकार की स्वतंत्रता की, लेकिन वो स्वतंत्रता अनन्य रूप से नहीं है। जैसे आपने स्वतंत्रता सुना होगा, विचार, विश्वास, अभिव्यक्ति, उपासना, स्वतंत्रता, तो ये जो आपके पास छूट है ये बिल्कुल पूरी तरह से छूट नहीं है, इनमें आपके पास कुछ बाधाएं या कुछ लिमिटेशन लगाई गई है। तो तीनों ऑप्शन आपके सही हैं, तो इसका D option is the correct answer हो जाता है। उम्मीद करता हूं आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। पूरे तीस क्वेश्चन तक बने रहिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, संघ या किसी राज्य की कार्यपालिका, संघ या किसी राज्य की कार्यपालिका के संबंधित सेवाओं, पदों के लिए नियुक्ति करने में अनुसूचित जाति जनजाति के सदस्यों, देखो यहां पे क्या बात की गई है, संघ राज्य क्षेत्र के कार्यकलाप में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स, तो इनके सदस्यों के किस लिए प्रशासन की दक्षता में दावे से संबंधित यह प्रावधान किस भाग में किया गया है, संविधान के किस भाग में किया गया। तो हम थोड़ा सा ऑप्शन देख लें, इसके बाद हम चीजों को और क्लियर में समझेंगे। क्या लिखा है, यह भाग चार, भाग चार है क्या, directive principle of state policy, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। भाग तीन में आपके फंडामेंटल राइट है, यानी कि मौलिक अधिकार हैं। और भाग नंबर ये आपका है सोलह, और सोलह में है क्या, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए और एंग्लो इंडियन यानी कि आंग्ल भारतीयों के लिए विशेष उपबंध की बात की गई है। और भाग नंबर सत्रह किसे संबंधित है, भाग नंबर सत्रह संबंधित है भाषा से। तो जाहिर सी बात है यहां पर शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स की बात है, तो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स तो यहाँ पे आ गया, तो इसे तो हम तुरंत हटा ही देंगे, ऑप्शन से हट जाएगा। अगर हमें भागों के नाम याद है तो वहां से भी आपकी क्लियरिटी हो जाएगी। थोड़ा सा और अगर आप पढ़ना चाहो तो मैं आपको बता दूं, संविधान का आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद नंबर 335 कहता है कि संघ या राज्य के कार्यकलाप सेवाओं पदों के लिए नियुक्ति के संबंध में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए दक्षता से संबंधित संगति यानी कि नियम इनके लिए बनाए जा सकते हैं। और यही दक्षता बनाए रखने के लिए हमें क्या करना है, कुछ बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा। होता क्या है कि शेड्यूल कास्ट के पास हो सकता है एजुकेशन थोड़ी सी नीचे हो या ये कम समझदार हो, तो हम जब तुलना करें तो जनरल कैंडिडेट से इनकी तुलना करते समय थोड़ा सा ध्यान दें। और यही आपने देखा भी होगा कि जब कभी भी डेवलपमेंट की बात आती है, उन्नति की बात आती है, तो शेड्यूल कास्ट के लिए वेलफेयर डेवलपमेंट की बात की जाती है, कल्याणकारी विकास की बात की जाती है और जनरल कैंडिडेट में जब विकास की बात आती है तो इनफोर्सिएबल कहा जाता है, या इसे हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा सामर्थ्यकारी या इमर्जेबल कहा जाता है इनके विकास के लिए। कौन सा? सामर्थ्यकारी विकास की बात यहाँ पे की जाती है। कौन से विकास की? सामर्थ्यकारी विकास की बात की जाती है। यही बात आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी और आप इसे अच्छे से पढ़ सकते हैं। हाँ, कुछ और जैसे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे तीन सौ इक्यावन, वहां पर कहा गया है कि हिंदी भाषा के विकास के लिए, जो कि आपका भाग नंबर सत्रह में मिल जाएगा कि हिंदी भाषा के विकास के लिए कुछ प्रावधान अलग से किए जा सकते हैं। तीन सौ इक्यावन बी में जो आपका इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन आ सकता है तीन सौ इक्यावन बी और तीन सौ पचास बी, जहां पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि एक भाषाई आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाए। तो उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको समझ में आ गया होगा। एंग्लो इंडियन के लिए आपको मैं बता दूं, अगर कभी भी इसके डेफिनेशन की बात आ जाए कि किस आर्टिकल में इसकी परिभाषा दी गई है, तो इसकी डेफिनेशन आर्टिकल नंबर दो सौ छाछठ में दी गई है, ये याद रखिएगा। सॉरी हाँ नहीं तीन सौ छाछठ, सॉरी दो सौ छाछठ नहीं तीन सौ छाछठ, तीन सौ छाछठ में इसकी डेफिनेशन दी गई है, परिभाषा दी गई है। और बाकी शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स के लिए तीन सौ इकतीस मिल जाएगा, तीन सौ तैंतीस मिल जाएगा। इनमें भी इनके रिजर्वेशन की कुछ बात लोकसभा वगैरह में की गई है। चलेगा, क्वेश्चन अगला है, क्वेश्चन नंबर तीन, मूल अधिकारों की विशेषताएं। देखो भाई, मूल अधिकार के बारे में मैं आज चूंकि रिवीजन है, शुरुआत है, तो मैं आपको एक बार पूरा डिटेल बता देता हूं ताकि आपको आगे भी ये चीजें हमेशा याद रहें। जब भी कभी हम राइट्स पढ़ते हैं बेटा, तो राइट्स को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, जैसा कि बाबा साहब बी आर अंबेडकर ने राइट्स को डिवाइड किया था, अधिकारों को दो पार्ट में डिवाइड किया था। एक अधिकार आपके हो जाते हैं जिन्हें बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स, और एक अधिकार जिन्हें हम बोलते हैं डीपीएसपी। ये मेरा खुद का क्लासिफिकेशन है, यानी कि ऐसे अधिकार जो हमें भविष्य में मिलेंगे उन्हें डीपीएसपी कहा जाता है, और फंडामेंटल राइट्स का मतलब होता है जो अधिकार मिल चुके हैं। और इन अधिकारों को जो डिवाइड किया गया है वो कुछ इस प्रकार से डिवाइड किया गया है। इसकी क्वालिटी में बताया गया कि फंडामेंटल राइट आपके लिमिटेड हैं, यानी कि ये आपके सीमित अधिकार होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? सीमित। अर्थात फंडामेंटल राइट्स हमारे देश में छह प्रकार के हैं। और अगर हम डीपीएसपी की बात करें तो डीपीएसपी आपके अनलिमिटेड होते हैं, यानी कि यह आपके असीमित होते हैं, इनकी संख्या निर्धारित नहीं है। और आप इनको देख भी सकते हैं, बहुत सारे होते हैं। जो भी सरकारें वादा करती हैं सब कहीं ना कहीं डीपीएसपी में लिखा ही होता है। इसके अलावा कुछ और क्वालिटी की बात करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूं। हाँ, अगली क्वालिटी क्या है? ये जो मूल अधिकार हैं ये न्याय के योग्य होते हैं, वाद के योग्य होते हैं या न्याय के योग्य होते हैं। इसके कहने का मतलब क्या है कि ये आपके जस्टिएबल होंगे, इसके लिए आप कोर्ट जा सकते हो, सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हो। डीपीएसपी के लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते हो। ये क्या होते हैं? गैर न्यायिक होते हैं। दरअसल इसमें बड़ी बड़ी बातें सरकार के द्वारा कह दी जाती हैं, लेकिन इन्हें लागू नहीं किया जा सकता, अर्थात इनके लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते हो, कोर्ट जाना इनके लिए इनवैलिड है।
दूसरी बात, ये जो अधिकार होते हैं ये निगेटिव होते हैं। पहले कहा जाता है कि आपको बोलने का अधिकार है, लेकिन फिर कह दिया जाता है लिमिट में बोलने का अधिकार है। अगर हम बात करें डीपीएसपी की तो ये सकारात्मक होते हैं, देखने सुनने में क्या होते हैं, अच्छे लगते हैं। एक और क्वालिटी होती है, ये जो आपके फंडामेंटल राइट्स जो मूल अधिकार होते हैं, ये अधिकार आपके लागू होते हैं। क्या होते हैं? इनफोर्सिएबल होते हैं, लागू होते हैं। और डीपीएसपी क्या होते हैं? गैर निष्पादित या इस लागू होने के एक शब्द है प्रवर्तनीय। क्वालिटी की भाषा में शब्द है प्रवर्तनीय, इसको बोलते हैं गैर प्रवर्तनीय, अर्थात ये लागू नहीं होने वाले हैं। ये बेसिक है, ये आपको सीखना पड़ेगा। ये वाले पॉइंट संविधान के भाग नंबर तीन में और ये वाले पॉइंट संविधान के भाग नंबर चार में और ये भाग नंबर तीन में रखे गए। क्वेश्चन क्या है मूल अधिकारों के बारे में? अब क्वेश्चन आप पढ़ोगे तो आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा आसानी से। क्या कह रहा है भाई क्वेश्चन? ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता सामाजिक स्वतंत्रता के बीच संतुलन बनाते हैं। बिल्कुल सही बात है। जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं ये एक व्यक्ति के लिए भी दिए जाते हैं और सामाजिक समुदाय के लिए भी दिए जाते हैं। जैसे शिक्षा है सभी के लिए मिलेगी। और हैबियस कॉर्पस रिट आपने पढ़ा होगा आर्टिकल नंबर बत्तीस, यानी कि बंदी प्रत्यक्षीकरण, ये जो रिट है आपका ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात करता है। तो जाहिर सी बात है आपका रिट वाली बात आ जाए तो यहाँ पर मिल जाएगा और बाकी के अधिकार आपको यहाँ पे, तो बिल्कुल सही है। कुछ मूल अधिकार ऐसे हैं जो निजी व्यक्तियों की मनमानी कार्रवाई के विरुद्ध उपलब्ध है। बिल्कुल सही बात। जैसे मान लीजिए आप नाच रहे हो तो कोई बोले नहीं तुमको नाचना नहीं है, तो आप सीधे कोर्ट जा सकते हो, आपको कोई भी आपके मूल अधिकार से वंचित नहीं कर सकता है। ये आपके अधिकार हैं, दूसरे को इनसे कोई लेना देना नहीं। कुछ मूल अधिकार ऐसे हैं जो केवल नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं, इस पर आपको याद रखना बेटा। हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं आर्टिकल नंबर बारह से लेकर पैंतीस तक हैं। इनमें से ऐसे अधिकार जो विदेशियों को प्राप्त नहीं है, केवल किसको प्राप्त हैं? केवल भारतीयों को प्राप्त हैं, ऐसे भी कुछ अधिकार हैं। बाकी अधिकार तो सबको प्राप्त हैं। केवल भारतीयों को जो अधिकार प्राप्त है मैं लिख देता हूं, article number पंद्रह, आर्टिकल नंबर सोलह, आर्टिकल नंबर उन्नीस, आर्टिकल नंबर ट्वेंटी नाइन और आर्टिकल नंबर थर्टी, ये ऐसे अधिकार है जो केवल और केवल इंडियंस को प्राप्त है, फॉरेनर को प्राप्त नहीं है। तो कुछ मूल अधिकार केवल नागरिकों को ही, बिल्कुल सही बात है। सभी मूल अधिकार स्वनिष्पादन योग्य हैं, अर्थात स्वतः लागू होते नहीं। कुछ ऐसे भी अधिकार हैं जिन्हें सरकार लागू करने का प्रयास करती है, जो स्वतः से लागू होने वाले नहीं होते हैं। जैसे आपने सुना होगा आपके पास आर्टिकल नंबर इकतीस में पढ़ेंगे, हालांकि इकतीस तो डिलीट कर दिया गया, बट इकतीस का ए और आपका आर्टिकल नंबर इकतीस का बी और इकतीस का सी, पिछले साल इकतीस का सी चर्चा में बहुत ज्यादा था, जिसका अर्थ है कुछ निदेशक तत्वों को प्रभावी करने वाली विधियां, ये है फंडामेंटल राइट में, बट नीति निदेशक से संबंधित है। और अगर मैं आर्टिकल इकतीस ए की बात करूं तो ध्यान से सुनिएगा, संपत्ति के अधिग्रहण से संबंधित कानून है आर्टिकल नंबर इकतीस, और आर्टिकल नंबर इकतीस बी जो है कुछ अधिनियम और विनियमों के विधि मान्य से संबंधित नौवीं अनुसूची का संबंध यहां पर हो जाता है।
और देखो आप पढ़ोगे आर्टिकल नंबर 33 जहां पर कहा गया है जो सैनिक हैं, मार्शल लॉ से संबंधित लोग हैं, गुप्तचर से संबंधित व्यक्ति हैं, तो इनके मूल अधिकार स्वतः निष्पादित नहीं होते हैं। इनके लिए सरकार क्या करती है, सरकार नियम बनाती, भैया आप पुलिस में हो, आर्मी में हो तो आपके ये अधिकार होंगे, आप पुलिस में नहीं हो तो आपके ये अधिकार नहीं होंगे। ओके, चलिएगा क्वेश्चन नंबर अगले में चलते हैं, चौथा गलत है तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आयुष्मान भारत योजना के बारे में आपको जानना है। तो भाई आयुष्मान योजना तो बहुत अच्छी है, सबको पता है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसे हम क्या बोलते हैं, प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना। आयुष्मान योजना पूरे विश्व की सबसे बड़ी योजना है, विश्व की सबसे बड़ी। और कैसी योजना है, बीमा की योजना है। पांच लाख रुपए तक का फ्री में इलाज करवाया जाता है जिनके पास आयुष्मान कार्ड होता है। क्या होता है, जिनके पास आयुष्मान का कार्ड होता है उनकी इलाज हो जाता है। इवन यह जो इलाज है ये सरकारी के साथ साथ प्राइवेट में भी ये कार्ड काम करता है। प्राइवेट अस्पताल में भी ये काम करेगा और सरकारी अस्पताल में भी ये काम करेगा। इसका टारगेट कितना है, पचास करोड़ लोगों को इसमें क्या करना है, शामिल करना है। कितने लोगों को, पचास करोड़ लोगों को यहां पे शामिल करना है। टारगेट कितना है, एक व्यक्ति को पांच लाख रुपए तक का हम क्या करेंगे, स्वास्थ्य बीमा देंगे। ये जो बीमा होगा ये आपका जिनको द्वितीयक प्रकार की बीमारी हो गई है या तृतीयक स्वास्थ्य भाल की जरूरत है और वो गरीब हैं, शेड्यूल कास्ट से संबंधित हैं, शेड्यूल ट्राइब से संबंधित हैं, जनजाति से संबंधित है या विधवा वगैरह हैं, तो जिनके भी आयुष्मान कार्ड बनेगा उनके लिए ये हो जाएगा। क्या है, विश्व का सबसे बड़ा सरकार द्वारा वित्त पोषित स्वास्थ्य कार्यक्रम है। बिल्कुल सही बात है, विश्व का सबसे बड़ा स्वास्थ्य कार्यक्रम है। और इसका टारगेट क्या है, 2011 की जनगणना के आधार पर यह चलाया जा रहा है, जो कि यहां पे लिखा है 2011 की जनगणना के आधार पर, सामाजिक आर्थिक जातिगत जनगणना के आधार पर इसको दिया जा रहा है, सबको नहीं मिल रहा है, कुछ ही लोगों को देना है। फिर भी 50 करोड़ लोग यहाँ पे टारगेट हो रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, 50 प्लस परसेंट के लोग यहाँ पे टारगेट हो रहे हैं। अब बात करें इसका कार्यान्वयन राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए के द्वारा किया जा रहा है। बिल्कुल सही बात है, एनएचए के द्वारा यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा किया जा रहा है। आपको मैं थोड़ा सा बता दूं यहाँ पे, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ये जो संस्था है इसकी स्थापना दरअसल 1860 का एक सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम है। इस अधिनियम के तहत इसे क्या माना गया है, इसे एक एजेंसी का दर्जा दिया गया है। और इसे ये दर्जा दिया कब गया है? इसे दर्जा 2018 के बाद इसे प्रोवाइड किया गया है। जैसे ही आयुष्मान योजना शुरू की गई है तुरंत इसको क्या दिए दिया गया है, अधिकार दे दिया गया कि भाई भी सोसाइटी में पंजीकृत हो जाए, जो कि आपके स्वास्थ्य की देखभाल के लिए सभी लोगों से संबंधित होगा। और ये मूल्य आधारित स्वास्थ्य सेवा, ये याद रखेंगे क्या है, मूल्य आधारित स्वास्थ्य सेवा है। मूल्य आधारित का मतलब जिसमें पैसा मिलेगा आपको आपके इलाज के लिए, आपके अकाउंट में पैसा नहीं आएगा, जो आपका दवा करेगा उसको ये पैसा मिलेगा, उस अस्पताल को ये पैसा मिलेगा, इवन आपकी दवाओं के लिए भी ये पैसा देगा, दस दिन तक की दवाओं को भी कवर किया जाने वाला है इसमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में जारी की गई वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। आ जाइएगा भाई, विचार कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। या अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा जारी की जाती? नहीं भाई, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट जो है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा संभावित रूप में जारी की गई है। और आप इसे ऐसा भी कह सकते हो कि विश्व बैंक से संबंधित एक संस्था है, उसका नाम है ग्लोबल, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट, अर्थात वैश्विक आर्थिक संभावनाएं, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की गई। तो भाई और एक बात याद रखेंगे कि ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को वर्ष में दो बार जारी किया जाता है। कितने बार जारी किया जाता है? इसे दो बार जारी किया जाता है। और इसका मतलब क्या है? उभरते बाजार के लिए क्या करना है? उभरते बाजार तथा, या प्लस कर लीजिएगा, विकासशील जो देश हैं, विकासशील देश पर इसे ध्यान केंद्रित करना है। और अगर हम बात करें जीडीपी के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ तिरानवे से अब तक सबसे ज्यादा कमजोर भारत में वृद्धि दर हुई है। जीडीपी की जो वृद्धि दर इस रिपोर्ट में वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की गई है, उसमें कहा गया है उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2020 तक भारत में थर्ड टाइम ऐसा हुआ है जो ग्रोथ है वो क्या हुई है, डाउन हुई है। और ये जो ग्रोथ है 2023 में 6.6% रहने का अनुमान है। तो इसका मतलब दो बार और हुई हो गई। यस, जो दो बार और हुई है, 2009 में जब वैश्विक मंदी आई थी तब भी हमारी ग्रोथ रेट गिरी थी, और 2020 में जब कोरोना आया तब भी हमारी ग्रोथ रेट गिरी थी। तो 2023 का कारण क्या है? तो जो यूक्रेन वर्ल्ड वार चल रहा है, यूक्रेन रसिया का, उसकी वजह से यहाँ पर मंदी देखने को आपको मिल रही है।
अब यहाँ पे क्या कह रहा है, वर्ष में एक बार जारी होता है, तो भाई ये रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक के द्वारा साल में दो बार जारी की जाती है, तो ये दो बार हो जाएगा। और अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष नहीं बल्कि विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। विश्व बैंक की स्थापना जो है आपकी ये 1944 वाला जो यूनाइटेड नेशन वाला अधिनियम था उसी के माध्यम से इसकी आगे चलकर स्थापना की गई थी। चलेगा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, चौथी अनुसूची, छठी अनुसूची और दसवीं अनुसूची। चौथी अनुसूची में क्या है भाई? चौथी अनुसूची में है जो हमारी राज्यसभाएं हैं, राज्यसभा की सीटों के आवंटन के बारे में। क्या है? राज्यसभा संघ राज्यसभा सीटों का आवंटन बिल्कुल सही है, पहला तो सही है। छठी अनुसूची अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है। दसवीं अनुसूची सदस्यों की निर्भरता से संबंधित है। देखो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो छठी अनुसूची है मैं आपको बता देता हूं, पांचवी अनुसूची में है शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के प्रबंधन और प्रशासन से संबंधित है, ठीक है। लेकिन ये जो प्रशासन है ये पूरे भारत की बात करता है। किसकी बात करता है? पूरे भारत की। लेकिन जो छठी अनुसूची है उसमें मेरा शॉर्ट ट्रिक याद रखेंगे, मेमियाती, मेघालय, मिजोरम, असम, त्रिपुरा। अनुसूची नंबर छह में क्या है? मेघालय है, मिजोरम है, असम है और त्रिपुरा। इन क्षेत्रों में schedule caste schedule tribes OBC के, ओबीसी नहीं है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स, और इन्हीं क्षेत्रों में मेघालय, मिजोरम, असम, त्रिपुरा में इनके प्रशासन और प्रबंधन से संबंधित है। यहाँ छठी अनुसूची की जगह क्या होना चाहिए था? पांचवी अनुसूची होना चाहिए था। और अगर दसवीं अनुसूची की बात करें तो दसवीं अनुसूची जो है बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा 1985 में ऐड की गई थी। हालांकि पहले भी जोड़ी गई थी, जब सिक्किम जोड़ा गया था तब भी दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, बट सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया तो इसे क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। और इसी समय सांसदों की योग्यता के बारे में भी क्वेश्चन आया, सांसदों की योग्यता, सांसद प्लस विधायक, और निर्योग्यता पर भी यहां पर डिस्कस किया गया कि भाई अगर आपने चुनाव जीता है, मान लीजिएगा किसी व्यक्ति ने कमल के चुनाव चिन्ह पर चुनाव जीता है और वो साइकिल पर चला गया तो उसका विधायकी, उसका जो क्या बोलते हैं एमएलए, एमएलए का पद, आपका एमएलसी का पद, आपके पार्लियामेंट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सांसदी का पद क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं योग्यता और निर्योग्यता पर भी यहां पर डिस्कस किया गया है। तो तीसरा भी सही हो जाएगा और पहला भी सही हो जाएगा। Got it? चलो भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। इसका सी सही हो जाएगा, ये आपका गलत है। कौन सा ओजोन क्षयकारी है? देखो ओजोन का मतलब क्या है, एक परत है। अगर हम पृथ्वी इसको मान लें, ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी के हम ऊपर चले तो जो पहली परत मिलती है, इस पहली परत का नाम है क्षोभ मंडल। क्या नाम है? क्षोभ मंडल। और पृथ्वी से इसकी जो ऊंचाई है वो कहीं पर आठ किलोमीटर, कहीं पर अठारह किलोमीटर तक मिल जाती है। और इसके बाद क्षोभ मंडल के बाद जो अगली परत है अर्थात 50 किलोमीटर तक की जो परत है उसे हम बोलते हैं समताप मंडल। क्या बोलते हैं? समताप मंडल। और इसी समताप मंडल में ऊपरी हिस्से में एक आपकी क्या पाई जाती है? ओजोन गैस पाई जाती है। क्या पाई जाती है? Ozone gas. और इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं ओजोन परत। क्या बोलते हैं? ओजोन परत। और 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। हाँ, ओजोन में छिद्र एक बार देखा गया 1990 के दशक में, कहां देखा गया? दक्षिणी गोलार्ध में देखा गया था। ओजोन छिद्र का मतलब क्या हुआ? जहां पर ओजोन की, जहां पर ओजोन की मोटाई 300 डॉबसन यूनिट से कम हो जाए। डॉबसन यूनिट का मतलब क्या हुआ? ओजोन की मोटाई डॉबसन यूनिट में मापी जाती है। और जहां पर भी इसकी मोटाई 300 यूनिट से कम हो गई तो वहां पर सूर्य की जो किरणें हैं वो सीधे आ जाती हैं, जिससे कैंसर का खतरा हो सकता है। तो ये आपका है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है? ओजोन को क्षय करने से संबंधित कौन सी चीजें काम कर रही हैं? मतलब ओजोन बिगाड़ने का काम कौन कर रहा है? जैसे मान लीजिएगा O3 होता है ओजोन का सूत्र, और यहां पर आपका H2O आके मिल जाए तो जाहिर सी बात है दो खंड में टूट जाएगा, तीन खंड में टूट जाएगा। या फिर O3 से Cl आके मिल जाए तो भी ये कोई एक नया पदार्थ, नया धातु बना लेगा। या SO4 आ जाए और O3 से आके मिल जाए तो भी कुछ नया बन लाएगा। जैसे HCl plus O3 आके मिल जाए तो एक नया कोई गैस बना लेगा। ऐसे में ओजोन की जो मात्रा है, ऑक्सीजन के तीन अणु मिलकर ओजोन बनाते हैं और ये अणु फिर से टूट जाए तो ओजोन की परत की मोटाई कम हो जाएगी। और ऐसा कारक होता कब है? तो देखो भाई, नासा की रिपोर्ट के अनुसार कहा गया है कि मिथाइल ब्रोमाइड भी नुकसानदेह है, हाइड्रोब्रोमाइड या HBFC, carbon tetrachloride, methyl, देखो chloride chloride chloride, carbon bromide, इन सबसे आपका, इसके अलावा सीएफसी से भी दिक्कत है और एचसीएफसी से भी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये जो है ये टायर से निकलता है, गाड़ियों के टायर से, और ये जो है आपकी एसी से निकलता है। तो इनसे भी हमारी ओजोन को नुकसान होता है। क्या होता है? इनसे भी ओजोन को नुकसान होता है। इवन एक शब्द आ जाए, जरूरी थोड़ी नहीं यही आ जाए, एक शब्द ये भी आ सकता है हेलोन्स। हेलोन्स से भी ओजोन की परत को क्या होता है? नुकसान होता है। जो आपके फॉगमिनेंट हैं, जिन्हें धूमक बोलते हैं, सफाई के लिए जो आप ड्राई क्लीनिंग यूज करते हैं उससे भी होता है। जिन भी डब्बों में गैस भरी होती है वो गैस डब्बे से बाहर किसी भी प्रकार से निकाली जाती है। प्रशीतक के रूप में जो गैस का प्रयोग किया जाता है, जब वो बाहर निकलती है तो उससे भी नुकसान होता है। ठीक है भाई, बात समझ में आ रही ना मेरी? चलिएगा, उम्मीद करता हूं मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। और चलेंगे आगे।
चलिएगा अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। ये इसका चारों सही है। ऐसा क्वेश्चन आया तो उसमें मैक्सिमम मान के चलेगा कि डी ऑप्शन ही आपको लगाना है। स्वर्ण सिंह समिति, देखो भाई स्वर्ण सिंह समिति का संबंध किससे है? फंडामेंटल ड्यूटी से। दरअसल स्वर्ण समिति ने 1976 में इनकी सिफारिश के आधार पर क्या किया गया? फंडामेंटल ड्यूटी यानी कि मौलिक कर्तव्यों को क्या किया गया? संविधान के भाग नंबर चार ए के आर्टिकल नंबर इक्यावन ए में जोड़ा गया। ये भाग हैं, भाग नंबर चार ए और इक्यावन ए आपका अनुच्छेद है। और जब इनकी सिफारिश की तो इन्होंने सिफारिश की थी केवल आठ मौलिक कर्तव्य की, बट बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दस फंडामेंटल ड्यूटी ऐड किए गए। और आगे चलकर 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन किया गया और ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी मौलिक कर्तव्य ऐड किया गया। वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हमारे पास हमारे देश में मौजूद, कहां पर? संविधान के भाग चार में। उन्नीस सौ निन्यानवे के समय में एक समिति आती है, उसका नाम है वर्मा समिति। वर्मा समिति का संबंध भी किससे हो जाता है? आपकी मौलिक कर्तव्य से हो जाता है। मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए बेटा? यूएसएसआर से लिए गए। ये बातें उम्मीद करता हूं कि मुझे दोबारा नहीं बतानी पड़ेंगी। बस ऑप्शन देखते हैं। किसी मूल कर्तव्य का अनुपालन ना करने पर जुर्माना लगाने दंड हेतु संसद को सशक्त बनाना नहीं, यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, इसको तो कैंसिल कर देना है। ये तो बिल्कुल भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आपको सजा देनी पड़ेगी, सजा वजा का कोई प्रावधान यहाँ पे नहीं था। देश की रक्षा करने, ऐसा करने के लिए आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करना, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल डैम श्योर है। दूसरा तीसरा आपको मिल जाएगा, बिल्कुल सही है। तो इसमें एक सही की बात है तो यही सही हो जाएगा, बाकी पढ़ लेते हैं। कर का भुगतान बिल्कुल नहीं, टैक्स से कोई मतलब नहीं, मूल कर्तव्य अनुपालन करने में जुर्माना दंड लगाने के न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जाएगा, गलत है ये भी। तो कुल मिला के आपका केवल यही एक सही था। जितना मैंने बता दिया ना ये आप याद रखिएगा। प्लस एक बात और याद रखिएगा, राष्ट्रगीत शब्द का प्रयोग नहीं है। हाँ, तिरंगे का ध्वज का है और राष्ट्रगान का प्रयोग है, इनके सम्मान की बात की गई है। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के लिए है? देखो भाई 1946 में एक दिल्ली पुलिस सुधार आया था, दिल्ली के लिए एक पुलिस सुधार अधिनियम आया और इसी अधिनियम का प्रयोग करके उन्नीस में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का गठन किया गया, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो का गठन किया गया। ठीक है भाई, कोई दिक्कत? और इसकी अगर हम शुरुआत की बात करें, ये दिल्ली पुलिस अधिनियम आया था, इससे पहले भी एक एक्ट आया था 1941 का, जिसे हम बोलते हैं विशेष पुलिस प्रतिष्ठान। और ये जो आया था ये अंग्रेजों के समय एक सतर्कता अधिनियम था, सतर्कता आयोग या सतर्कता अधिनियम, उसकी सिफारिश पर 1941 आया, उसके बाद 1946 आया, उसके बाद उन्नीस और तब जाके सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की स्थापना की गई। आज भी ये काम किसके अधीन कर रहा है? आज भी 1946 इसको पावर मिलती है और उसे शक्ति मिलती है। अभी वर्तमान की अगर हम बात करें सतर्कता आयोग यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, तो ये संथानम समिति की सिफारिश पर आया था। किसकी सिफारिश पर? संथानम समिति। और संथानम समिति का जो गठन है कब किया गया था? 1964 में किया गया था। कब किया गया था? 1964 में संथानम समिति का गठन किया गया। ये भी आपको कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। ऑप्शन पढ़ लेते हैं क्या क्या सही है क्या गलत है, तो कुछ चीजें और क्लियर हो जाएंगी। केंद्र सरकार के कर्मचारी के भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी, कदाचार के मामले की जांच करना बिल्कुल सही है। बम नहीं, बम विस्फोट का काम जो है एटीएफ वगैरह का हो जाएगा, इसका तो मुझे नहीं लग रहा कि इसका कोई काम ये बम विरोधी वगैरह है, बम बम का काम इसका नहीं है। पेशेवर अपराधियों के संगठित गिरोह द्वारा किए गए गंभीर अपरा-, अपराध की जांच करना बिल्कुल सही है, अपराध के अनुरक्षण अपराधी की जांच सही है, ये तो सही है। अच्छा नहीं पूछा है तो आपका ये वाला क्या हो जाएगा? नहीं, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, क्योंकि इस क्वेश्चन के अनुसार। हाँ, सीबीआई जो है ये किसके अधीन काम करता है ये याद रखेंगे, गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। पावर 1946 अधिनियम के तहत इसको मिलती है। इससे ज्यादा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है इसमें, इतना ही अगर याद रखोगे 1946 तो भी आपका काम बन जाएगा। हाल ही में सुर्खियों में रहे यूनिवर्सल सीरियल बस यूएसबी, ये आपके मोबाइल में, आपने मोबाइल देखा होगा, मोबाइल में जो आपका चार्जर लगता है वो अभी एक नए टाइप का चार्जर आ गया है जो आपके मोबाइल में होगा ना, जिसे सी टाइप का केबल कहते हैं, उसी के बारे में यहाँ पे बात की गई है। प्रत्यावर्ती के साथ एक दो तरफा कनेक्टर है, मतलब चाहे अगर मान लीजिएगा एक ही, एक ही ये मान लीजिएगा फ्रंट है और एक मान लीजिएगा इसका बैक साइड है, तो चाहे आप फ्रंट से मोबाइल में लगाओ चाहे बैक से लगाओ बिल्कुल सही काम करेगा, दोनों साइड से बैटरी चार्ज करता है, बिल्कुल सही बात है। ये पूर्व के यूएसबी प्रकार के साथ बैकवर्ड कंपेटेबल नहीं है। उनमें क्या होता था कि इधर से भी जाएगा उधर से वापस भी आएगा, ये एक दिशी होता है, एक दिशी ही इसमें क्या हो रहा है, कह रहा है कि जाने वाला है, बैकवर्ड कंपेटेबल नहीं है, पूर्व के साथ बैकवर्ड कैपेटेबल नहीं है, बिल्कुल भाई नहीं है। ये दरअसल क्या होता है, इसको आप बोल सकते हो कि ये टेक्नोलॉजी लॉक इन होती है, टेक्नोलॉजी लॉक इन होती है। क्या होती है, इसे हिंदी में बोल सकते हैं लॉक इन, हिंदी में भी इंग्लिश में भी वही होता है। अच्छा, शुरुआत में आए थे कौन कौन से, एक तो आया था ए टाइप का जो बिल्कुल चपटा हुआ आता था, फिर उसी का बी टाइप आया, बी टाइप याद है इस तरह का था जिसमें दो ऐसे थोड़ी सी पतली पतली निप टाइप निकली रहती थी और एक ही साइड में वो लगता था, वो बी टाइप का था। और अभी सी टाइप का आगे से हल्का सा गोलाकार टाइप का होता है।
और हाँ, जो टाइप सी है इसमें 24 पिन डबल साइडेड कनेक्टर का उपयोग किया गया। कितने हैं? 24 डबल साइडेड पिन का प्रयोग किया गया। इसके अंदर जो पिन होती है ना वो 24, 12 इधर 12 उधर हो गए तब ये चलेगी। किसी भी साइड से लगाओगे कोई दिक्कत आपको होने वाली नहीं है। इतना बहुत है, इसका दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के ऐतिहासिक आधारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने पहली बार अध्यादेश शुरू किया? वाह, क्वेश्चन यह है कि अध्यादेश की शुरुआत कब से हुई? तो भाई अध्यादेश गवर्नर को जारी करने की पावर अठारह सौ इकसठ अधिनियम में दी गई। क्वेश्चन यह है कि सर अध्यादेश होता क्या है? देखो वर्तमान की बात करें अगर हम, तो जब संसद का सत्र नहीं चल रहा हो, संसद का सत्र ना चल रहा हो तो राष्ट्रपति क्या कर सकता है? राष्ट्रपति जारी करता है अध्यादेश। अध्यादेश आर्टिकल 123 के तहत जारी होगा दो विषय पर, चाहे तो वह समवर्ती सूची पर जारी करे, चाहे वह केंद्र सूची के विषय पर जारी करे। सेम इसी प्रकार से राज्यपाल भी अध्यादेश जारी करेगा, राज्यपाल जारी करेगा आर्टिकल नंबर 213 के तहत, और ये जारी करेगा समवर्ती सूची प्लस राज्य सूची के विषय पर जारी करेगा। ये टाइम कितने दिन तक लागू रहेगा अध्यादेश? तो बेटा याद रखेंगे छह महीने प्लस वन एंड हाफ, यानी कि टोटल साढ़े सात माह लागू रहता है। इसे दोबारा भी जारी किया जा सकता है, दोबारा भी इसको क्या किया जा सकता है, लागू किया जा सकता है। दोबारा लागू करने में कोई मनाही, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं है। हाँ, तभी जारी किया जाएगा जब सत्र ना चल रहे हों। संसद के सत्र चल रहे हैं तो आप खुद ही कानून बना लीजिएगा, अदरवाइज आपको यहीं पे लागू करना है। इजी क्वेश्चन था, आसान सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन और आसान है, है क्या? संविधान के भाग चार में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में किसी भी तरह के भाग तीन द्वारा गारंटीकृत मूल अधिकारों को निरस्त या न्यून नहीं कर सकते। दूसरी तरफ उन्हें भाग तीन में निर्धारित मूल अधिकारों के अनुरूप होना चाहिए और इसके अनुरूप, इसके पूरक के रूप में कार्य करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन संविधान संशोधन अधिनियमों को लागू करने करके मूल अधिकारों को संसद द्वारा संशोधित किया जा सकता है। सही बात है, संशोधित कर ही देते, कई बार लगाते, जैसे संपत्ति का अधिकार हटा ही दिया। निम्नलिखित में से उच्चतम न्यायालय ने यह व्यवस्था कब दी थी, मतलब किस मामले में कहा था? तो चंपक दोरायजन मामले में यह बात कही गई थी और ये इंपॉर्टेंट मूल अधिकार का पहला अमेंडमेंट है। फंडामेंटल राइट में प्रथम वक्तव्य जो दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा चंपक दोरायजन मामले में दिया गया था। इसमें और कुछ भी पढ़ने लायक नहीं है। आगे चलकर हालांकि उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ भी इसी से संबंधित है, केशवानंद भारती भी इसी से संबंधित है, मिनर्वा मिल्स भी, यहाँ पे प्रस्तावना का भी थोड़ा थोड़ा चर्चा कर सकते हो आप। आ जाओ भाई, सूची का आ गया। देखो सातवीं अनुसूची अगर आप पढ़ोगे संविधान की, सातवीं अनुसूची में आपको तीन प्रकार की सूची मिलेगी, एक मिलेगी केंद्र सूची, एक मिलेगी राज्य सूची और एक मिलेगी समवर्ती सूची। केंद्र सूची में आपके सौ विषय हैं, पहले अट्ठानवे थे। राज्य सूची में इकसठ विषय हैं, समवर्ती सूची में बावन विषय हैं जिन पर कानून, इस पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बनाती है। राज्य में केवल राज्य सरकार और केंद्र में केंद्र सरकार बनाती है। अनुसूची के बारे में आर्टिकल है दो सौ छियालीस। बैंकिंग किसका मुद्दा है, मतलब बैंकिंग किस मामले में आता है, तो भाई बैंकिंग आता है आपका कौन सा, बैंकिंग आता है समवर्ती सूची में। बिल्कुल नहीं नहीं, बैंकिंग तो केंद्र सूची का विषय है। बैंकिंग किसका विषय है, केंद्र सूची का विषय है। कृषि राज्य सूची का विषय बिल्कुल सही है। और व्यवसाय संघ, मतलब संघ का व्यवसाय, संघ का व्यवसाय संघ, ये मतलब ये वाला संघ नहीं है, ये यूनियन की बात कर रहा है। जैसे आपने सुना होगा सहकारी संगठन, तो जो सहकारी संगठन होते हैं वो आपके इसमें आने वाले नहीं है। जो आपके ट्रेड यूनियंस होते हैं ये आपके कनकरेंट लिस्ट में आने वाले, किसमें आने वाले हैं, समवर्ती सूची में आने वाले हैं। कुछ और मैं आपको बातें बता देता हूं। केंद्र सूची में कौन कौन से विषय आते हैं, कुछ लिख लेते हैं, क्या दिक्कत है। जैसे रक्षा, जैसे आपका परमाणु, जैसे आपका ऊर्जा, जैसे आपका विदेश मामले, जैसे आपका शांति व्यवस्था, जैसे आपका स्पीड पोस्ट, डाक वाला जो व्यवस्था, डाक वाले इसी में आ जाएगा। जो बड़े बंदरगाह पोर्ट है इसी में आ जाएंगे। राज्य सूची की बात करें तो आपका कृषि राज्य सूची का विषय है, और आपकी जो पुलिस है राज्य सूची का विषय है, और जो हेल्थ है, जो लोक व्यवस्था हेल्थ, ये भी आपका किसका राज्य सूची का ही विषय है। आपकी जो ग्राम पंचायत है राज्य सूची का विषय है, और जो स्टॉक वगैरह होते हैं जैसे बफर स्टॉक वगैरह बना के रखना, ये इनका काम, हालांकि बनवाता केंद्र सरकार, बट बना के रखने का, जगह देने का काम इन्हीं का होता है। जेल वाली व्यवस्था इन्हीं की होती है, राज्य सरकार की होती है। एनिमल हस्बेंड्री, आपके जो पशुपालन वगैरह वो राज्य सूची में ही आता है, पशुपालन। समवर्ती सूची में क्या आता है भैया, इसमें इंपॉर्टेंट है शिक्षा, इसमें इंपॉर्टेंट है वन फॉरेस्ट, और इसमें इंपॉर्टेंट है आपका आ, क्या बोलते हैं ये वाला समवर्ती सूची वाला व्यवसायिक संघ, मतलब मजदूर संघ, गोद लेना, ये आपका इसी में आ जाएगा समवर्ती सूची में। इतने बहुत है, बाकी चलते हैं आगे। निम्नलिखित में से किस निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने आदेश दिया कि मूल अधिकार राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बीच सामंजस्य संतुलन संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत है? मिनर्वा मिल्स केस में उन्नीस सौ अस्सी में दिया गया। उसमें कहा गया कि भाई जो आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं और मूल अधिकार दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगे, अलग अलग नहीं है। Even article number 39, article 39 A, article number 38 कुछ ऐसे भी हैं जो आर्टिकल 19 के ऊपर सुपरविजन करते हैं, मतलब उसके ऊपर हैं। आ जाओ भाई, कुछ और एक खतरनाक क्वेश्चन है, देखते हैं भाई क्या क्वेश्चन है। टेंशन मत लो, बहुत आसानी से आपको करवा दूंगा, बस क्लियरिटी बढ़ा लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा।
बोस आइंस्टीन कंडेंसेट मतलब क्या है? जिसे प्राय पदार्थ की पांचवी अवस्था कहा जाता है। जैसे आपने सुना होगा, एक ठोस, एक द्रव, एक गैस और एक प्लास्टिक, और प्लास्टिक के बाद जो पांचवी अवस्था उसे क्या बोला जाता है? बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। पहला क्या है? ठोस, दूसरा है द्रव, तीसरा है गैस और चौथा है प्लाज्मा या प्लास्टिक अवस्था जो सूर्य की अवस्था है, और पांचवा आपका ये वाला है बोस आइंस्टीन सॉरी। और अगर हम बात करें तो इसकी जो खोज की बात आती है, इसकी खोज में बहुत मदद करते हैं जगदीश चंद्र बोस नहीं, यहाँ पे आपका आ जाएगा, सॉरी जगदीश चंद्र बोस नहीं, सत्येंद्र, क्या नाम आ जाएगा? सत्येंद्र नाथ बोस। इन्होंने 100 साल पहले इसकी घोषणा कर दी थी कि भैया दरअसल अवस्थाएं केवल तीन नहीं है, कई प्रकार की अवस्थाएं और ज्यादा होती हैं। तो आपका पहला ऑप्शन तो आपका गलत हो गया। और दूसरा, इसका निर्णय तब होता है जब कुछ तत्वों के परमाणु को विशेष तापमान पर गर्म किया जाता है। दरअसल जो आपका अल्बर्ट आइंस्टीन या बोस आइंस्टीन है, मतलब आपके सत्येंद्र नाथ बोस और अल्बर्ट आइंस्टीन दोनों को मिला के जो बना, इसमें कहा गया कि जब कुछ तत्वों के परमाणु को परम शून्य मतलब अब्सोल्यूट जीरो के तापमान पर ठंडा किया जाता है, इस बिंदु पर परमाणु के समूह एकल क्वांटम पिंड के रूप में कार्य करने लग जाते हैं, जिससे तरंग और कण दोनों के गुण शामिल होते हैं। जब तरंग और किसके किसके कण में दो गुण शामिल हो जाएं, एक तरंग का और एक कण का, तो दोनों मिक्सचर से, और ये जीरो डिग्री पर फ्रीज करना है, जमाने वाली बात है, गर्म करना नहीं जमाना, ये भी आपका गलत है। तो जाहिर सी बात है दो गलत हो गए तो एक तो सही होगा। इसका उपयोग लेजर परमाणु घड़ियों के घड़ियों के निर्माण में किया जाता है। इसका निर्माण घूर्णी चुंबकीय सेंसर में भी किया जाता है, परमाणु लेजर में भी इसका प्रयोग किया जाता है। ये अपर क्लास की बात थी, अपर क्लास की साइंस थी, चलेगा। धर्म की अभिवृद्धि के लिए कराधान से मुक्ति के संदर्भ में, टैक्स से मुक्ति धर्म के लिए, आर्टिकल नंबर 27, वहां पर कहा गया किसी भी प्रकार का टैक्स धार्मिक उन्नति के लिए नहीं लगाया जाएगा। पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है। राज्य कर के रूप में संग्रहित धन को किसी धर्म विशिष्ट के वृद्धि के लिए व्यय नहीं करेगा। बिल्कुल सही बात है, मतलब धर्म के लिए कोई भी खर्चा भारत सरकार नहीं करेगी किसी विशेष धर्म के लिए कि भाई चलो आ, मैं ईसाई धर्म के प्रचार के लिए 10 लाख रुपए देता हूं, ऐसा कोई घोषणा नहीं होगी। यह व्यवस्था धार्मिक संस्थानों के धर्मनिरपेक्ष प्रशासन को नियंत्रित करने के लिए कर और शुल्क लगाने से रोकती है। धार्मिक संस्थाओं के नहीं, धर्म धार्मिक संस्थान तो लगा सकते हैं। धार्मिक संस्थान जैसे आप किसी भी पूजा स्थान पे जाओ तो वहां पे टैक्स लग जाता है, कई बार दस दस रुपए की पर्ची कट जाती है, भाई दस रुपया जमा करोगे तब कोणार्क जाओगे पंद्रह रुपये आपको देना पड़ेगा। आप महाकालेश्वर जाओगे दो सौ रुपया में आपको भस्म आरती मिलेगी। आप वैष्णो माता जाओगे पच्चीस छब्बीस हजार रुपये वहां पे पूजा वगैरह की सामग्री का प्रोग्राम है, तो वो ट्रस्ट जो है लगा सकते हैं, वो ट्रस्ट किया है और उस पर भारत सरकार कोई टैक्स नहीं लगाएगी, तो ये आपका गलत है। देखो अगर मैं धार्मिक स्वतंत्रता की बात करूं।
ये आपके आर्टिकल नंबर 25 से 28 तक है। इसमें आर्टिकल नंबर 25 कहता है धर्म की स्वतंत्रता, आप किसी भी धर्म को मान सकते हो, अपना सकते हो, प्रचार प्रसार कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आर्टिकल नंबर 26 में कहा गया कि धर्म का प्रबंधन आप करोगे, प्रबंधन करने की जिम्मेदारी आपके पास है, उसे आप अपने हिसाब से प्रबंधन करो, कोई मना करने वाला नहीं। इसके बाद आर्टिकल नंबर 27 में कहा गया टैक्स जो है भारत सरकार नहीं लगाएगी, कोई धार्मिक संस्थान की उन्नति के लिए नहीं लगेगा। आर्टिकल नंबर 28 में कहा गया जो भी शिक्षा है, शिक्षा में जो धार्मिक स्कूल हैं उनमें धार्मिक शिक्षा दी जाएगी, लेकिन जो सरकारी स्कूल हैं, सरकारी स्कूलों में कोई धार्मिक सूचना अधिसूचना की जानकारी नहीं दी जाएगी, धार्मिक शिक्षा वहां पे प्रोहिबिट की गई है, मना की गई है। यार मुझे लग रहा है कि हम थोड़ा-थोड़ा अगर करें तो ज्यादा अच्छा होगा। तो आज की क्लास को मैं यहीं पे विराम देना चाहूंगा। हाँ, आपके लिए कुछ और इन्फॉर्मेशन मैं जरूर देना चाहूंगा, मैं आपको एक बार दे देता हूं, नाराज मत होइएगा। आपका जो vision ias का जो टेस्ट है, ठीक है, इसके 35 टेस्ट आपके होंगे और प्रत्येक टेस्ट का, किसका, प्रत्येक टेस्ट का मैं शुरू के क्वेश्चन आपको कराऊंगा, शुरू के 1 से लेकर 30 तक मैक्सिमम क्वेश्चन कराऊंगा। इसके लिए हो सकता है 2 पार्ट बने या हो सकता है एक पार्ट बने। 35 टेस्ट इनके होने हैं, अर्थात 3500 क्वेश्चन आपको मैं कराऊंगा। जिस तरह से अभी करा रहा हूं इसी तरह से आगे भी क्वेश्चन कराऊंगा। हाँ, अब अगर आपको लगता है कि 1 से 30 तक मैंने आपके साथ मेहनत की है और आप आगे के क्वेश्चन करना चाहते हो, तो 30 से या 41 से किसी टेस्ट में, 30 में, किसी में 41 में, तो 30 से आगे 100 तक के क्वेश्चन करने के लिए आपको मुझे मैसेज करना पड़ेगा, प्लस ये फी देनी पड़ेगी, पेड होगा, और फीस होगी 5000 रुपया। 5000 रुपए में आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा पीडीएफ मिलेगा पूरे 35 टेस्ट पेपर का, प्लस आपको वीडियो सॉल्यूशन इसी क्लास का इसी तरह से मिल जाएगा। और एग्जाम से पहले मैं प्रयास करूंगा कि pt 365 भी आपको कवर करवा दूं, ये कुछ सब कुछ आपको मिल जाएगा। हाँ, अब ये मिलेगा कैसे और आप मेरे साथ जुड़ेंगे कैसे, तो इसके लिए मैं आपको एक संपर्क सूत्र दे रहा हूं। इस संपर्क सूत्र पर आप संपर्क कर लीजिएगा, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। संपर्क सूत्र है seven two one zero nine zero four zero three two, इस पर आप मुझे मैसेज कीजिएगा। इसके आगे का एक वीडियो मैं आपको और फ्री में उपलब्ध करा दूंगा, बट उसके आगे के क्वेश्चन के लिए आपको पेड बैच लेना होगा जिसकी फीस 5000 रुपया रहेगी। आपको लग रहा होगा फीस ज्यादा है तो कोई बात नहीं, बट कंटेंट पर अगर हम काम करेंगे तो मेहनत लगती है भाई, गला दर्द दुखने लगता है और एक एक क्वेश्चन पर इतने सारे कंटेंट को ढूंढ कर लाना, मेहनत करना, ये बहुत मुश्किल होता है। सो that but पांच हजार रुपया कुछ भी नहीं है। आप देखेंगे ढाई ढाई लाख रुपए देकर आप फीस देकर पढ़ाई करते हो और इसमें से आपके कितने क्वेश्चन आ रहे होंगे आपको बेहतर ही पता है। ठीक है दोस्तों, thank you so much. हंसते मुस्कुराते रहिएगा और मिलूंगा फिर से आगे के क्वेश्चन लेकर, पूरे पैंतीस आपको करा दूंगा। ये आपका वादा है, आपके साथ मेरा वादा है। Bye bye, take care.